आपने चमगादड़ों को तो देखा ही होगा। यह आसमान में उड़ने वाला एक स्तनधारी प्राणी है। ये पूरी तरह से निशाचर होते हैं और पेड़ों की डाली या अंधेरी गुफाओं में उल्टा लटके रहते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर ये उल्टा ही क्यों लटके रहते हैं, सीधे क्यों नहीं बैठते? दरअसल इसके पीछे एक बड़ी वजह है जिसे जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। आपको जानकर हैरानी होगी कि चमगादड़ स्तनधारी जीवों में एकमात्र ऐसा जीव है जो उड़ सकता है। ये रात में भी उड़ सकते हैं। दुनिया भर में चमगादड़ों की 1000 से अधिक प्रजातियां हैं। इनमें से कुछ प्रजातियों के चमगादड़ तो ऐसे भी होते हैं जो सिर्फ खून पीते हैं, इसी वजह से इन्हें पिशाच चमगादड़ कहा जाता है। दुनिया भर में पाए जाने वाली चमगादड़ की प्रजातियों में अधिकांश चमगादड़ भूरे या काले रंग के होते हैं। वैज्ञानिकों के मुताबिक चमगादड़ आज से करीब 10 करोड़ साल पहले यानी डायनासोर के समय में भी धरती पर रहा करते थे और आज भी धरती पर इनकी मौजूदगी है। अब आते हैं इस सवाल पर कि आखिर चमगादड़ उल्टा क्यों लटके रहते हैं। तो दोस्तों, इसके पीछे वजह है कि उल्टा होने से ये बड़ी आसानी से उड़ान भर सकते हैं। दरअसल बाकी पक्षियों की तरह चमगादड़ जमीन से उड़ान नहीं भर पाते क्योंकि उनके पंख उतने उड़ान नहीं देते जितनी उड़ने के लिए जरूरत होती है। इसके अलावा उनके पिछले पैर छोटे और अविकसित भी होते हैं जिसकी वजह से वो दौड़कर गति नहीं पकड़ पाते। दरअसल चमगादड़ उल्टा लटकते हुए सोते रहते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये अपना संतुलन खोकर गिरते क्यों नहीं हैं। तो दोस्तों, इसकी वजह यह है कि इनके पैरों की नसें इस तरह व्यवस्थित है कि उनका वजन ही उनके पंजों के मजबूती के साथ पकड़ने में मदद करते हैं। लगभग सभी चमगादड़ों की प्रजातियां उल्टी लटकी रहती है। उनके पैर एक बंद स्थिति में आराम करने के लिए विकसित हुए हैं। जब वे उड़ने के लिए तैयार होते हैं तो वे अपने गति छोड़ देते हैं और गिरने के बाद गति पकड़ लेते हैं क्योंकि उनके छोटे पैर और पंख उन्हें पक्षियों जैसी लिफ्ट नहीं दे पाते। हालांकि चमगादड़ों की 6 प्रजातियां ऐसी है जो उल्टी नहीं लटकती है। इनमें से अधिकांश चमगादड़ों के अंगों पर सक्शनिंग पैड होते हैं जो उन्हें पत्तियों या अन्य सतहों पर चिपकने देते हैं। केवल चमगादड़ों की छोटी प्रजातियां ही स्वयं को उन्मुख करने के मुख्य साधन के रूप में इकोलोकेशन का उपयोग करती है। बड़े चमगादड़ इंसानों की तुलना में बेहतर देख सकते हैं। हालांकि दृष्टि एक आशीर्वाद और अभिशाप है क्योंकि दृष्टि इकोलोकेशन संकेतों के ओवरराइड कर सकती है। उदाहरण के लिए एक चमगादड़ खिड़की में उड़ सकता है क्योंकि वह बाहर रोशनी देखता है, भले ही इकोलोकेशन उसे बताता हो कि सतह ठोस है। तो दोस्तों, Dream TV की यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें। जय हिंद।